नमस्कार दोस्तों, AMT Classes पर आपका स्वागत है। आज हम हिंदी व्याकरण के अंतर्गत विराम चिन्ह पढ़ेंगे। विराम चिन्ह के लिए आप लोग बहुत दिनों से कह रहे थे, तो चलिए आज हम तेरह तरह के विराम चिन्हों के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो अगर आपको पंक्चुएशन या कहें विराम चिन्ह हिंदी में नहीं आते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देख सकते हैं। हम सभी विराम चिन्हों के बारे में सीखेंगे जो स्कूली शिक्षा तक ज़रूरी होती है। इसके बाद इसके एक और वीडियो आएगी जिसमें हम सभी पेपरों में जिस तरह से आती है ये सब चीज़ें, सभी एग्ज़ाम्स में जिस तरह से आती है चीज़ें, उस तरह से पढ़ेंगे। भाषा के लिखित रूप में विशेष स्थानों पर रुकने या संकेत कराने वाले चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। मैं कहाँ पर रुक रहा हूँ, कहाँ पर बोल रहा हूँ, कहाँ पर हमें रुकना चाहिए, कहाँ पर थोड़ा रुकना चाहिए, कहाँ पर ज़्यादा रुकना चाहिए, इस बात को हम अलग तरह से समझते हैं। देखिए क्या होता है, कोई भी चीज़ को हमने लाइन वाइज लिख दी, लिख देने से वो चीज़ लिख तो जाती है लेकिन देखने में अच्छी नहीं लगती। इसका दूसरा एग्जाम्पल देता हूँ। कोई औरत है, वो अगर बिना आभूषणों के, बिना नाक में नथनी के, बिना कान में कुछ पहने, बिना बिंदी लगाए, ठीक है, शादीशुदा औरत है तो बिना चोटी किए, ठीक है, या बिना अच्छे से साड़ी पहने हुए, वो इतनी सुंदर नहीं दिखाई देती है जितना आभूषणों के साथ दिखाई देती है। इसी तरह भाषा, जो हिंदी भाषा है हमारी, वो लिखने में इतनी अच्छी लिखावट नहीं लगेगी अगर उसमें चिन्हों का प्रयोग नहीं किया जाएगा। तो विराम चिन्ह क्या होते हैं? ये वही हिंदी के आभूषण होते हैं, ये वही काम करते हैं जो एक औरत की सुंदरता दिखा निखारने में जो उसके आभूषण काम करते हैं। तो ये हिंदी के आभूषण हैं, आप इन्हें कह सकते हैं हिंदी के आभूषण। इससे हिंदी लेखनी बेहतर होती है, चीज़ें और अधिक अच्छे तरीके से समझ आती है। तो चलिए अब हम इन चीज़ों को सीख लेते हैं एक एक आभूषणों को। तो पहला क्या होता है? पहला होता है पूर्ण विराम, ये सीधा लगता है, ठीक है, सीधा डंडा होता है। दूसरा होता है अल्प विराम, ऐसे बिंदी लगती है, ठीक है। फिर होता है अर्ध विराम, अर्ध विराम में बिंदी भी होती है और नीचे ऐसे भी लगा होता है। प्रश्नवाचक चिन्ह तो आपको पता ही है, क्वेश्चन मार्क कहते हैं इसे इंग्लिश में। प्रश्नवाचक चिन्ह होता है किसके लिए? प्रश्न पूछने के लिए। फिर विस्मयादि बोधक होता है, भाव को प्रकट करने के लिए। इसे इसी तरह निर्देशक होते हैं, फिर लाघव चिन्ह होते हैं, फिर उद्धरण होते हैं, ठीक है, फिर कोष्टक चिन्ह होते हैं, इसी के बाद फिर योजक चिन्ह होते हैं, फिर हंसपद या त्रुटिपूरक चिन्ह होते हैं, फिर उपविराम चिन्ह होते हैं हमारे, और फिर विवरण चिन्ह होते हैं। आज हम इन तेरह के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो इस वीडियो को पहले ही लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट कर दीजिएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और इसमें से कितनी चीज़ें आपको पहले से पता थी, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इस तरह की लंबी लंबी वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए तभी ला पाऊँगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इसका अभ्यास करेंगे।
तो पहला है हमारा पूर्ण विराम। पूर्ण विराम क्या होता है? प्रश्न सूचक वाक्यों को छोड़कर सभी प्रकार के वाक्यों के समाप्त होने पर पूर्ण विराम का प्रयोग किया जाता है। अगर किसी क्वेश्चन में प्रश्न नहीं पूछा गया है तो सभी वाक्यों के अंत में पूर्ण विराम लगाया जाता है। जैसे हम कल मुंबई जाएंगे, बात पूरी हो गई तो जाएंगे के बाद क्या लगेगा? पूर्ण विराम। ठीक है, मैं हिंदी पढ़ाता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे कहा मैं हिंदी पढ़ाता हूँ, अब यहाँ पर वाक्य पूरी पूरा हो गया तो यहाँ पे पूर्ण विराम आएगा कि ये सेंटेंस पूरा हो गया। पूरा का मतलब पूरा रुकना होता है। ठीक है, आगे जब हम पाठ का अध्ययन करेंगे, पाठ पढ़ाना बुक पढ़ाना सिखाऊंगा तो और भी चीज़ों को और बेहतर तरीके से वहाँ समझाऊंगा आपको। ठीक है, ताजमहल आगरा में स्थित है, बात पूरी हो गई तो पूर्ण विराम आएगा। फिर होता है अल्प विराम। पूर्ण विराम में पूरा रुकना होता है। ठीक है, ये चीज़ें लिखित रूप में जब होती है तो ज़्यादा समझ आती है, जैसे हम आगे समझेंगे। अब अल्प विराम क्या होता है? अल्प विराम में थोड़ी देर के लिए रुका जाता है। ठीक है, कैसे? अल्प विराम का प्रयोग क्षण मात्र रुकने के लिए वाक्यों के बीच में किया जाता है। पूर्ण विराम में तो पूरा रुकते हैं, अल्प विराम में थोड़ा सा रुकते हैं। जैसे 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ। अगर ये पूर्ण विराम, यहाँ अल्प विराम ना होता तो कैसे पढ़ते? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ। लेकिन अगर यहाँ अल्प विराम है तो कैसे पढ़ेंगे? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ। तो जो अभी मैंने बोला है वो ज़्यादा बेहतर है। जैसे अब इसको कैसे पढ़ेंगे अगर ये अल्प विराम नहीं है तो? नेहा, प्रीति, श्वेता और अरुणा हमारे साथ जाएगी। क्या ये सही तरीका है पढ़ने का? नहीं, बिल्कुल नहीं। कैसे पढ़ा जाता है? नेहा, प्रीति, श्वेता और अरुणा हमारे साथ जाएगी, ये सही तरीका है। तो अल्प विराम में थोड़ा थोड़ा रुका जाता है, पूर्ण विराम में पूरा रुका जाता है। अब इसी के बाद अगर पूर्ण विराम होते तो कैसे बोलते? नेहा, प्रीति, श्वेता और अरुणा रुक जाते। तो रुक रुक कर इस तरह से भी नहीं पढ़ा जाता है। तो मुझे आशा है पूर्ण विराम और अल्प विराम के बाद आप बारे में आप अच्छे से सीख गए होंगे। जो नीचे कोमा होता है उसको अल्प विराम कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा अर्ध विराम। क्या है? अर्ध विराम। अर्ध विराम क्या होता है? जब जब अल्प विराम से थोड़ा अधिक और पूर्ण विराम से थोड़ा कम रुकने की आवश्यकता हो तो उसे अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। इनका चिन्ह है ऐसे ऊपर बिंदी लगा के नीचे कोमा। ठीक है, अब ये लगता कैसे है? वह सुबह जल्दी उठा, नाश्ता किया, अपना सामान लिया और स्टेशन की ओर चला गया। इसमें अल्प विराम से थोड़ा ज़्यादा समय लिया जाता है। देखिए कैसे पढ़ते हैं। वह सुबह जल्दी उठा, नाश्ता किया, अपना सामान लिया और स्टेशन की ओर चला गया। मुझे बाजार से दाल और चावल, फल और सब्जियां, किताबें और कॉपियां खरीदनी है। बात समझ में आई? अल्प विराम से थोड़ा सा ज़्यादा। ठीक है, और पूर्ण विराम से कम, इन दोनों के बीच का स्थान है ये। कौन सा? अर्ध विराम। उसके बाद प्रश्नवाचक तो आप सभी को पता ही होगा, जिसको हम इंग्लिश में क्वेश्चन मार्क कहते हैं। प्रश्नवाचक ऐसे शब्दों पे आता है जहाँ पर क्या, कैसे, कितना, क्यों, किसके लिए, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। तो प्रश्न सूचक वाक्यों के अंत में प्रश्नवाचक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। इनका चिन्ह है, जैसे क्वेश्चन मार्क होता है। आपका घर कहाँ है, क्वेश्चन पूछा गया है ना, यहाँ क्या पूछा गया है? प्रश्न पूछा गया है। क्या आपका घर कहाँ है, तो यहाँ पर क्या आएगा? क्वेश्चन मार्क आएगा। क्या आप मेरी सहायता करोगे, क्या आप मेरी मदद करोगे, ऐसे सेंटेंस में आते हैं। जैसे एक और लिखें, आप कौन हैं, यहाँ पूछा गया ना आप कौन हैं, हैं तो आप कौन हैं, यहाँ सवाल पूछा गया है तो यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा। जितने भी सवालों में, वाक्यों में सवाल पूछे जाते हैं वो सभी प्रश्नवाचक चिन्ह होते हैं। और प्रश्नवाचक चिन्ह कैसे लगाया जाता है? ऐसे लगाया जाता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा विस्मयादिबोधक या संबोधन चिन्ह, जो कि कैसे लगता है? ऐसे लाइन खींचकर ऐसे। ठीक है, क्वेश्चन मार्क नहीं होता और नीचे बिंदी नहीं, सीधी लाइन और नीचे ऐसे। ये किसके लिए उपयोग में लाया जाता है? यह हर्ष के लिए, कोई खुशी का हो, कोई शोक का समाचार हो, कोई घृणा का समाचार हो, या कोई विस्मय हो। विस्मय का मतलब होता है किसी भी तरह का बोध, ठीक है, किसी भी तरह का कोई ऐसी भावना जिसको हम व्यक्त नहीं कर सकते, ठीक है, जिसको हम इशारों में व्यक्त, अरे ये क्या हुआ, हे भगवान ऐसा कैसे हुआ, अरे ओहो, ऐसी चीज़ें जो होती है, ऐसी चीज़, ऐसे शब्दों के बाद इन चिन्हों को लगाया जाता है जो भाव के बारे में बात करते हैं। जैसे कि हर्ष, शोक, घृणा, विस्मय, ये सब क्या है? भाव है। ठीक है, भाव का बोध कराने वाले शब्दों के अंत में या संबोधन के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। प्रयुक्त का मतलब जोड़े जाते हैं। शब्द के आगे विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। इनका चिन्ह कैसे है? ऐसे, कैसे? ऊपर एक डंडा, नीचे बिंदी। हे ईश्वर हमारी सहायता करो, हे ईश्वर, एक क्या है? भगवान से प्रार्थना है। क्या प्रार्थना है? हे ईश्वर हमारी सहायता करो। अरे तुम, तुम्हें तो बहुत चोट लग गई, अरे तुम्हें तो बहुत चोट लग गई। समझ आ रही है? वाह आज विराट कोहली ने क्या खेला, तो कैसे करेंगे? वाह, कौन से शब्द पे? जो शब्द हमारा मेन है, वाह आज विराट कोहली ने कितना अच्छा खेला। ठीक है, इसी तरह और पढ़ लेते हैं। क्या है एक नियम, यदि विस्मयादिबोधक शब्द के बाद अल्प विराम लगाया जाए तो वाक्य के अंत में विस्मयादिबोधक चिन्ह लगता है। क्या है? अगर विस्मयादि शब्दों के बाद अल्प विराम लगाया जाए, जैसे वाह के बाद कोमा लगा है, तो अगर यहाँ विस्मयादिबोधक नहीं लगा तो वो कहाँ पर लगेगा? शब्द के बाद में जाके लगेगा, वाक्य के बाद में जाके लगेगा, अगर शुरुआत में अल्प विराम लगा है तो ध्यान रखिएगा।
छठा है हमारा निर्देशांक चिन्ह। निर्देशांक क्या होते हैं? निर्देशित करने के लिए, बताने के लिए, इशारा करने के लिए। किसी के बोले हुए वाक्यों को लिखने के पूर्व कहना, बोलना, बताना आदि क्रियाओं के बाद तथा निर्देश देने वाले वाक्यों के बाद निर्देशांक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चिन्ह बताने के लिए, जैसे विशाल, विशाल ने क्या कहा, विशाल ने क्या कहा, ऐसे निशान लगाया। विशाल ने क्या कहा, तमन्ना तुम क्यों रो रही हो। फिर विनय ने क्या कहा, तरुण तुम्हारी पुस्तक कहाँ है। तो विनय, यहाँ इसका मतलब क्या है, निर्देशांक का मतलब विनय ने कहा। यहाँ मान लो आदित्य है यहाँ, तो ये किसने कहा, आदित्य ने कहा। क्या कहा, आप काम नहीं कर रहे हैं, आप काम नहीं कर रहे हैं। समझ रहे हैं? तो यहाँ बात समझ आई। तो मुझे आशा है निर्देशांक चिन्ह भी आपको समझ आ गए होंगे। ये निर्देशित करने के लिए होते हैं। जैसे मैं लिखता हूँ, जैसे मेरे टेस्टों में आपने देखा होगा कि वाक्य अभ्यास, वाक्य अभ्यास के बाद क्या होता है, ऐसा चिन्ह होता है। वाक्य अभ्यास का मतलब क्या है कि ये जो, इसका मतलब है आगे जो है, जो भी वाक्य लिखे हुए हैं एक दो तीन चार नंबर से, ठीक है। तो छः तक हम सीख चुके हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं। सातवां है हमारा लाघव चिन्ह। लाघव चिन्ह क्या होता है, आगे गोल सा होता है। और इसके लिए इतने बच्चों ने सवाल किए हैं, इतने बच्चों ने कमेंट किए हैं, बट आज इसका नंबर आ ही गया। क्या है लाघव? शब्दों के संक्षिप्त रूप को दर्शाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। जब हमें किसी चीज़ को, जैसे जो भी बच्चे दिल्ली में पढ़ते हैं, गांव में पढ़ते हैं, उनको ऐसे लिखा जाता है राज, तो रा के आगे ऐसे जीरो लिखा होता है, या बाल विद्यालय के आगे बा के आगे ऐसे लिखा होता है, विद्यालय के आगे ऐसे लिखा होता है। तो इसका मतलब क्या है, क्या होता है जब हमें कोई, जैसे हमारे पूरे स्कूल का नाम पूरा नहीं लिखना हो, राजकीय बाल विद्यालय, अब पूरा हमें नहीं लिखना तो हम क्या लिख देते हैं, राजकीय बाल विद्यालय। तो इसी तरह से राजकीय पूरा ना लिखकर, अब जैसे ये देखिए यहाँ क्या है, ये डॉक्टर साहब है, तो डॉक्टर पूरा ना लिख करके, ठीक है, डॉक-, डॉक्टर पूरा ना लिख करके डा ऐसे लिखकर और आगे लाघव चिन्ह लगा दिया जाता है। इसका मतलब, लाघव चिन्ह का मतलब क्या है कि आगे इसको शॉर्ट बनाया गया है। तो ये डॉक्टर साहब कैसे बना, डॉक्टर की जगह डा लगा के ऊपर लाघव चिन्ह लगा दिया। ये किस लिए यूज़ किया जाता है, ताकि बड़ी सी पूरी स्पेलिंग ना लिखना पड़े, उसको शॉर्ट बनाने के लिए। आप विद्यालय लिख के और आगे लगा सकते हो। इसका मतलब क्या होता है, विद्यालय। और ये हमें सीखना पड़ता है, ये किसी भी शब्द के आगे हम नहीं लगा सकते लाघव चिन्ह, इनके नियम हैं, उन नियमों के अनुसार हमें उन शब्दों के आगे लगाया जाता है। जैसे एम ए, बी ए, ठीक है, एम ए तो शॉर्ट फॉर्म है। एम ए क्या होती है, मास्टर इन आर्ट्स, तो मास्टर इन आर्ट्स को शॉर्ट में एम ए कहा जाता है, ठीक है। तो डॉक्टर साहब आए हैं, वह एम ए पास है, मतलब उसने एम ए किया हुआ है। तो यहाँ लाघव चिन्ह आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। इस तरह के बीस से तीस वर्डों को आप ढूंढ कर लिख सकते हैं, अपने आप ये सब चीज़ें क्लियर हो जाएगी।
उद्धरण क्या होता है? उद्धरण दो तरह के होते हैं, एक तो सिंगल वाले और एक डबल वाले। तो इनके बारे में हम सीख लेते हैं। इसे अवतरण चिन्ह भी कहा जाता है, उद्धरण भी कहा जाता है और अवतरण चिन्ह भी कहा जाता है। उद्धरण चिन्ह दो प्रकार के होते हैं, एक इकहरा एक दोहरा। ये इकहरा है, ये दोहरा है। इकहरा कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है? इस चिन्ह का प्रयोग कवि या लेखक के उपनाम, कवि या लेखक के उपनाम में रचना या पुस्तक के शीर्षक आदि को उद्धृत करते समय किया जाता है। जैसे इनका चिन्ह है ये, जैसे कैसे किया जाता है? रामचरितमानस। रामचरितमानस किसके लिए यूज किया गया है? तुलसीदास के लिए। तो यहाँ क्या लिखा है? रामचरितमानस तुलसी द्वारा रचित है। तुलसी कौन है? तुलसी जी के लिए ये रामचरितमानस लिखी है तुलसी जी ने। तो तुलसी जी ने क्या लिखी है? रामचरितमानस। तो रामचरितमानस को दिखाने के लिए, दर्शाने के लिए यहाँ पर उद्धरण का इस्तेमाल किया गया है या अवतरण का इस्तेमाल किया गया है, जो कि एक के साथ होता है। ये इकहरा यूज होता है। अब दोहरा का दोहरा उद्धरण क्या होता है? दोहरा उद्धरण किसी के द्वारा कही गई बात के लिए होता है। किसके लिए? कही गई बात के लिए। और ये किसके लिए होता है? किसी की रचना के लिए, किसी के पुस्तक के नाम के लिए, या किसी ने अगर कोई शीर्षक कहा है तो उसके लिए। ठीक है, किसी चीज़ का शीर्षक है। दोहरा किसी की कही गई बात के लिए। तो आगे देख लेते हैं इसको क्या कहता है व्याकरण। इस चिन्ह का प्रयोग किसी व्यक्ति के कथन को मूल रूप में उद्धृत करने के लिए, मूल रूप में जैसा कहा वैसा ही अगर आप इस्तेमाल करते हैं, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, किसने कहा था? सत्य ही ईश्वर है, आराम हराम है, ये सब क्या कहे गए हैं? मूल रूप से वही वर्ड हैं, उनको कुछ भी चेंजेस नहीं किए गए। तो मूलभूत जब शब्दों को लिया जाता है तो वहाँ पे दोहरा उद्धरण चिन्ह का उपयोग किया जाता है। जैसे इनका चिन्ह है दो निशान के साथ। गांधी जी ने कहा, अब ये क्या कहा? निर्देशांक है ये रहा है ना, क्या कहा? सत्य ही ईश्वर है। तो सत्य ही ईश्वर है, ऐसी जगह पर दो लगेंगे। ठीक है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ओके, तो इस तरह से मुझे आशा है सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी यहाँ तक, आठ तक। अब आगे अगले रूल की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला और बहुत ज़रूरी हमारा है कोष्ठक चिन्ह। कोष्ठक चिन्ह किस तरह से होते हैं? ये दो तरह के होते हैं, एक ऐसे और एक ऐसे करके। ठीक है, कोष्ठक का प्रयोग निम्नलिखित स्थितियों में होता है। कैसी में? एकाकी अथवा नाटक के रंगमंचीय संकेतों को स्पष्ट करने के लिए, जब कोई एकांकी लिखी जाती है या नाटक लिखा जाता है। जैसे राजा हंसते हुए, अब यहाँ हंसते हुए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये एक भाव है कि राजा को कैसे बोलना है, ये सब चीज़ें हंसते हुए कैसे बोलेगा राजा। राजा क्या बोलेगा? हाँ हाँ, आओ राजकुमार हमारे पास बैठो। कैसे? हंसते हुए, गुस्से में नहीं। अगर यहाँ लिखा होता गुस्से में तो राजा कैसे बोलता, आओ राजकुमार हमारे पास बैठो, तो ये गुस्से में बोलता। तो ये किस लिए होता है? जो कोष्ठक चिन्ह होते हैं किस लिए होता है? ये चीज़ों को नाटक एवं एकांकी में यूज़ किया जाता है। इस चीज़ को लिखा नहीं जाता, सिर्फ भाव यहाँ पे इस तरह का रखना है इसलिए बताया जाता है। ठीक है, कभी-कभी कोष्टक में ऐसी सामग्री रखी जाती है जो वाक्य को, वाक्य का अंग नहीं होती है, ठीक है, तो ऐसी चीज़ों के लिए भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे संख्यावाचक विशेषण दोनों भेदों निश्चित अनिश्चित के उदाहरण होते हैं, ठीक है, तो इन्हीं के लिए इनका उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, दसवां योजक चिन्ह। योजक चिन्ह क्या होते हैं? दो शब्दों को मिलाने वाले। निर्देशांक भी इसी तरह से था और योजक शब्द भी इसी तरह से है। योजक शब्द का क्या होता है? किसी दो शब्दों में संबंध प्रकट करने के लिए, जैसे कि यहाँ सुख दुख माता पिता, सुख दुख माता पिता, ठीक है, आसपास, तो आसपास में भी ऐसे लगाते हैं हम। अमीर गरीब, तो अमीर गरीब में भी ऐसे लगाते हैं। इसे योजक चिन्ह कहा जाता है, दोनों को मिलाने के लिए। ग्यारहवां हमारा है हंसपद या त्रुटिपूर्णक चिन्ह। कई सारी चीज़ें लिखते हुए गलत हो जाती है, उन गलतियों को बताने के लिए या हंस के पद जैसे, हंस के पैर जैसी चीज़ों के लिए ये निशान लगाया जाता है, जिसको हंस पद कहा जाता है, ऐसे करके, ठीक है। कंप्यूटर में आपने देखा होगा ऐसे ऐसे निशान होते हैं, ठीक है, मैथ्स में भी होते हैं बड़ा छोटा बताने के लिए। लिखते समय यदि कोई शब्द या अंश छूट जाता है, छूट नहीं छूट जाता है, तो उस छुटे हुए स्थान पर हंसपद चिन्ह लगाकर उसके ऊपर अंश लिख दिया जाता है। जैसे इसका चिन्ह है ये दो, जैसे क्रिया के मुख्य भेद हैं। अब यहाँ पे दो रह गया था तो दो को लिखने के लिए हम कैसा निशान लगाते हैं, ऐसे, और ऊपर दो लिख देते हैं अगर किसी लाइन में कोई चीज़ मिस हो गई है, रह गई है, ठीक है, तो इसके लिए हम हंसपद या त्रुटिपूरक चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं। वैसे इसके लिए तीर का भी इस्तेमाल कर देते हैं अगर वो चीज़ पहले से लिखी हुई है तो। जैसे मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा तो क्या है, इसका उदाहरण क्या है, ये है, ठीक है। तो इसी तरह का एक निशान बना दिया जाता है, ठीक है। ये लोग अपने हिसाब से अपने अनुसार करते हैं, और वैसे तो गलतियाँ होती नहीं हैं किताबों में, ठीक है, फिर भी हो जाती है गलती, तो उसके लिए हम त्रुटिपूरक चिन्ह का उपयोग करते हैं। उपविराम, उपविराम क्या होते हैं, ये विसर्ग की तरह होते हैं, जिसे आप अह की मात्रा भी सिंपल भाषा में कहते हैं। ये अह की मात्रा नहीं होती, ये उपविराम होते हैं, ये एक चिन्ह है। जहाँ किसी बात को अलग करके दिखाना हो, ऐसी जगह पर हम उपविराम का चिन्ह लगाते हैं। जैसे विज्ञान वरदान या अभिशाप है, विज्ञान क्या है, वरदान है या अभिशाप है, तो दो विज्ञान और वरदान को अलग अलग कर दिया, इस इन, ये विज्ञान है नहीं है, ये यहाँ पर उपविराम चिन्ह है। विवरण चिन्ह, विवरण चिन्ह किसके लिए होता है, जहाँ किसी बात का उत्तर या उदाहरण अगली पंक्ति में देना हो, इस लाइन में ना छोड़कर अगली लाइन में देना हो, या कोई पॉइंट में लिखना हो, या विवरण से लिखना हो, उसको एक्सप्लेन से लिखना हो, तो ऐसे चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। ये चिन्ह कैसे हैं, जैसे क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक और सकर्मक क्रिया। जैसे और एग्जाम्पल ले तो काल के तीन रूप होते हैं, वर्तमान काल, भविष्य काल, भूतकाल, ठीक है। तो इस तरह से उदाहरण देने के लिए, आगे और बातें बताने के लिए अगली लाइन में हम विवरण चिन्हों का प्रयोग करते हैं। तो मुझे आशा है आज की इस वीडियो में विराम चिन्ह से जो भी हमने तेरह चीज़ें सीखी हैं वो सभी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो ये सभी चीज़ों को एक बार अपनी कॉपी पर ज़रूर लिखिएगा, और इस तरह के और पोस्ट देखने के लिए आप इंस्टाग्राम आदित्य मोहन ठाकुर को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। किसको, इंस्टाग्राम आदित्य मोहन ठाकुर को फॉलो कर सकते हैं। शुरू से इंग्लिश सीखने के लिए आप AsaanHaiWith Aditya चैनल को फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर बेसिक मैथ की भी अट्ठारह वीडियो हमने अपलोड की हुई है। और इसी के साथ Hindi Padhna-Likhna Seekhe, English पढ़ना लिखना सीखें और बेसिक मैथ्स पढ़ना लिखना सीखें। इन्हीं की वीडियोस हम बनाते हैं बेसिक लेवल पर। हिंदी व्याकरण की ये लगभग सोलहवीं सत्रहवीं वीडियो है। इससे पहले हम लिंग, भाषा क्या है, बोली क्या है, इन सब के बारे में और विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, एकार्थी शब्द, समानार्थी शब्द, इन सब के बारे में हम पहले बता चुके हैं। तो उन चीज़ों को भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह की और किस विषय पर आपको वीडियो चाहिए वो आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं, या और कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।